दोस्तों, दुनिया भर में कई ऐसी खतरनाक जगह है जहाँ पर रहने का मतलब मौत को दावत देने जैसा है। हालाँकि इसके बावजूद इन जगहों पर लोग रहते हैं। ऐसे ही एक जगह Japan का aogashima island है, जहाँ 170 लोग रहते हैं। इस आइलैंड पर कई सक्रिय ज्वालामुखी मौजूद है जो कभी भी फूट सकते हैं। ऐसे में यहाँ रहने वाले 170 लोगों की मौत निश्चित है। बावजूद इसके यहाँ के लोग इस आइलैंड को छोड़कर कहीं और नहीं गए। बता दें कि Japan की राजधानी tokyo से इस आइलैंड की दूरी तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर के करीब है। यह फिलीपींस सागर में बसा है। हालाँकि यह आइलैंड एक्टिव volcano की वजह से भले ही खतरनाक हो, लेकिन अपनी प्राकृतिक सौंदर्य की वजह से यह लोगों का ध्यान भी खींचता है। यह आइलैंड 8.75 वर्ग किलोमीटर के दायरे में फैला है। आपको बता दें कि रात में यहाँ से आकाशगंगा भी दिखाई देते हैं। यह दुनिया की इकलौती ऐसी जगह है जहाँ से आकाशगंगा का नज़ारा बिल्कुल स्पष्ट दिखाई देता है। इस आइलैंड पर मौजूद सक्रिय ज्वालामुखी का आकार बेहद बड़ा है। इसकी ऊंचाई जहाँ 3.5 किलोमीटर है तो चौड़ाई 2.5 किलोमीटर के करीब है। आखिरी बार इस आइलैंड पर ज्वालामुखी विस्फोट सन 1781 से 1785 के बीच हुआ था। उसके बाद से यह शांत है। हालाँकि Japan के जानकार इसे अभी भी क्लास सी कैटेगरी का सक्रिय ज्वालामुखी मानते हैं। इस आइलैंड पर न सिर्फ 170 लोग रहते हैं, बल्कि यह पक्षी उद्यान के रूप में भी मशहूर है। यह जापानी वुड पिजन, इज़ू थ्रशेस सहित कई अन्य प्रकार के पक्षियों और जीवों के निवास के लिए भी माना जाता है। इस आइलैंड की जानकारी पहली बार सोलह में आई थी, जब यहाँ पर ज्वालामुखी फटे थे। लेकिन यह खतरनाक आइलैंड इंसानों का बसेरा कब बना, इसकी जानकारी कभी भी नहीं है। बता दें कि 1780 में यहाँ पर लगातार भूकंप आए थे, जिसके बाद से ज्वालामुखी विस्फोट शुरू हुआ। उस दौरान जहाँ तिरसठ परिवारों ने इस आइलैंड को छोड़ दिया, वहीं यहाँ रहने वाले 327 लोगों में से 140 लोगों की मौत इस विस्फोट में हो गई थी। हालाँकि इसके बावजूद भी यहाँ पर मौजूद लोगों ने आइलैंड को नहीं छोड़ा। ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स जानने के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।